दोस्तों, यदि आपने भी Enviro Infra Engineers के IPO के अप्लाई किया था और अब जानना चाहते हैं कि आपका अलॉटमेंट हुआ है या नहीं, या कितने शेयर आपको अलॉटेड हुए हैं, तो बने रहिए इस वीडियो में, जहां मैं आपको बताऊंगा कि कैसे अपने स्टेटस को आप चेक कर सकते हैं। साथ ही मैं आपको लिंक भी दूंगा, तो आप डायरेक्टली इस लिंक से अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं। तो आइए हम जानते हैं Enviro Infra Engineers के IPO के स्टेटस के बारे में। Enviro Infra Engineers के IPO ओपन हुआ था 22 November को। प्राइस बैंड रखा गया था इसका 140 से लेकर 148 रुपीज़ तक का। फेस वैल्यू है शेयर की 10 रुपये की, जहां पर एक अलॉटमेंट में आपको 101 शेयर अलॉटेड होंगे। टोटल जो लॉट साइज था वो 43948000 शेयर्स का था। अलॉटमेंट होना है 27 November को, यानी आज। और यदि आपको शेयर अलॉट नहीं होते तो आपका पैसा आज ही रिफंड हो जाएगा आपके अकाउंट में। और यदि आपको शेयर सक्सेसफुली अलॉट हो जाते हैं तो थर्सडे यानी कल 28 November को आपको आपके शेयर्स क्रेडिट दिखाई देंगे आपके डीमैट अकाउंट में, और शेयर लिस्टिंग होंगे फ्राइडे 29 November को। कट ऑफ है 5 PM November 26 को। अगर हम इसके सब्सक्रिप्शन स्टेटस को देखते हैं तो ये 89.9 टाइम्स ओवर सब्सक्राइब हुआ, यानी कि बहुत अच्छा इसको रिस्पांस मिला है। जहां पर हम सिर्फ रिटेल इन्वेस्टर की बात करें तो रिटेल इन्वेस्टर को यहां पर 24.48 टाइम्स यहां पर ओवर सब्सक्राइब हुआ है, यानी एक शेयर के ऊपर 24.48 की बिड आई है। साथ ही हम चेक करते हैं इसके ग्रे मार्केट स्टेटस को, यानी ग्रे मार्केट प्राइस क्या है, आज क्या ट्रेंड कर रहा है। तो 27 November को यानी आज के दिन इसका जो ग्रे मार्केट प्राइस है वो अपने IPO प्राइस 148 के कंपेरेटिव 51 रुपीज़ ओवर हायर पर ओपन होने की संभावना है। यानी एक्सपेक्टेड जो लिस्टिंग प्राइस है वो 199 यानी लगभग 35% हायर पर एक्सपेक्टेड है कि ये लिस्टेड होगा जब ये ओपन होगा लिस्टिंग के लिए थर्सडे फ्राइडे को। अब चेक करते हैं कि आप अपने शेयर को चेक कैसे कर सकते हैं, तो साथ ही मैं आपको लिंक भी दूंगा, आप अपने शेयर को कैसे चेक कर सकते हो। आपको आना है बीएसई की वेबसाइट पे, तो आप बीएसई की वेबसाइट पर आएंगे। तो सबसे पहले दोस्तों आपको आना है बीएसई की वेबसाइट पे। बीएसई की वेबसाइट पे आने के लिए फिर आपको आना है स्टेटस ऑफ इशू एप्लीकेशन में। यहाँ पर आपको डालना है इक्विटी और डेट है। यहाँ पे आपको आना है इक्विटी, इक्विटी में आपको सिलेक्ट करना है ड्रॉप डाउन बॉक्स से Enviro Infra Engineers लिमिटेड को। के बाद आपको यहाँ पर अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है, जो भी आपका एप्लीकेशन नंबर है, या फिर आप इसमें अपना पैन नंबर डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको आना है I am not robot, और फिर आपको करना है यहाँ पे सर्च। और सर्च करके यदि आपको शेयर सक्सेसफुली अलॉटेड हो जाते हैं तो आपको आएगा कि आपको कितने शेयर सक्सेसफुली अलॉटेड हुए हैं, और यदि आपको शेयर अलॉटेड नहीं होते तो आपका पैसा आपके अकाउंट में रिफंड हो जाएगा। इसके अलावा और, और आप कैसे अपने स्टेटस को चेक कर सकते हैं, तो आपको एक दूसरी वेबसाइट पर आना है।
आपको आना है big share services private limited की वेबसाइट पे, यहाँ इसका लिंक भी आपको दे दूंगा और यहाँ पर भी आपको ड्रॉप डाउन बॉक्स से सिलेक्ट करना है इन्वायरो इंफ्रा। और इन्वायरो इंफ्रा के बाद यहाँ पे सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको डालना है अपना, सिलेक्ट करेंगे आपको एप्लीकेशन नंबर या बेनिफिट नंबर या पैन नंबर जो भी अवेलेबल है आपके पास। और उसके बाद आपको यहाँ पे कैप्चा डालना है, ये जो कैप्चा आपको दिया हुआ है कैप्चा डाल करके लाइक 525811। उसके बाद आपको डालना है यहाँ पे सर्च करना है। अगेन सर्च करके यदि आपको शेयर अलॉट हो जाते हैं तो शेयर आएगा सक्सेसफुली अलॉटेड, और नहीं होते हैं तो आपका पैसा आपको रिफंड हो जाएगा। तो दोस्तों ये थी ओवरऑल इन्फॉर्मेशन एनवायरो इंफ्रा के आईपीओ के लिए। होप सो आपको ये जानकारी अच्छी लगी। यदि आपको ये जानकारी अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Thank you for watching.